दिहरादुन जो एतिहासिक सहर है और सुष्टी के आधिकाल से हिमाले में जहाने शुमनियोंने साधना की है वहीं जो हमारे ब्लाइंड बच्चे हैं जो दिव्यांग हैं प्रज्याचक्षु हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी सेवा ब्लाइंड स्कूल दिहरादुन में न निश्वार्थ निश्काम दिव्य सेवा दे रहे हैं ऐसे श्रीशनुल जी को और डारेक्ट श्री नचिकेता जी सहीत इस सेवा साधना में लगे वे सब भाय भेनों को मैं प्रणाम करता हूं और प्रणाम करते वे या वहन करता हूं कि कोरोना काल से लेकर कि जीवन के हर सं अंकट से पार ने करने करी योग हमें अद्भुत सामर्थे लेता है और ग baik जिनके बाहरके चक्षौ नहीं है तो भी अनतहाँ चक्षौ प्रज्या बाहरने सap को दी और योग उसा अंतहई प्रज्यां को अनतहाँ ज्यान चक्षौँ को यह बाहरके चर्म चक्षौ हैं जी तुम नहीं देख सकते। इसलिए मैं तुम्हें दिव्य चक्षो देता। और शीव भी हमारे त्रेनेत्रधारी है। उनको दिव्य चक्षो अपलगत है। वह दिव्य चक्षो से भूत, भविश्यत, वारतमान, सबको देखते हैं। और उनको त्रई विद्ञा का बौध है उनको श्तित प्रज्जय होंगे और वह सच्य अर्थों में योगवी त आत्मवी तो ब्रह्मवीत हो करके इस जीवन में जो तो सफलताएं पानी उनको तो पाई सकते हैं वो इसी जीवर में बोक्ष को भी प्राप्त हो सकते हैं जो हमारे प्रज्या चक्षो भाई भेन हैं उनको प्रणायाम विशेश रोप से अधिक करने चाहिए उससे उनका आंतरिक सामर्थे इतना बढ़ जाएगा कि उनके भीतर क देवत उनके भीतर का महामानव उनके भीतर का रिशित्व ब्रह्मत्व योग से पुरा जागरित हो जाएगा और वो योग से निरोगी तो बनेंगे वो नर्से नारयन जीव से ब्रह्म मानव से महामानव और पुर्श से महापुर्श बनेंगे बस एक ही शर्त है कम से कम आ 99 परसंट तक ले जा सकते हैं विदिन सेवन टू 15 डेज मैक्जिमम सेवन टू 10 डेज में रिकवरी रेट हमारा 100 परसंट हो सकता है ऐसा हमने किया है प्रणायम करवा करके और बिल्कुल सिंपल आयरवेद की कुछ ओशदिया भी गिलोई तुलसी कालमेच हल्दी अद्रग दा बस तरीका दो से पांच मिनट ये रेस्परेटी सिस्टम के लिए वैसे भी जिनका रेस्परेटी सिस्टम भी का है जिनको अपरटेंशन है जिनको हाट के प्रणायम करके फिर जह है उपचार के लिए निकले तो कपाल भातिफ है ये डियापटीज के लिए पेट के लिए बड़े जबरदस्त अप्राना है यह पांस से दस मिनट प्रते दिन आवश्य करें जितने भी हमारे कोरोन वारियर्स है मैंने पेशेंट्स का रिकवरी रेट पढ़ेगा उनका डेथ रेट हम जीरो लेवल तक ला सकते हैं उनकी इम्मिनिटी को बढ़ा सकते हैं और जिन कारणों से कोरोना होता हुँआ उनका निवारन कर साथ इसको हम सिम्टोमेटिक टीट इसको बढ़ा तो कपाल भाती पास से दस मिनट अवश्य करें फिर उच जाए गले और थाराडी के लिए बहुत अच्छा है और यह दी कोरोन का इंफेक्शन गले में भी है तो उसको भी दूर करने में जबरदस्त मदद करता है कि इसमें कोरोना की टेस्टिंग भी हो जाती है और ट्रीट्मेंट भी आधा से एक मिनट तक होल्ड कर ले तो इसका मतलब कि आपके शरीन में कोरोना नेगेटिव है आधा से एक मिनट आप होल्ड कर ले इसे होल्ड करके दायना को बंद करके बाएं से छोड़ दैसे तीन से पांच बार इसको कर लिया फिर यह अनुलों मिलों कि अग्या बस्तरी का कपाल भाती अनुलों मिलों चपर दस्त प्रायमन कि अनुलों दोनों ही पांच पांच दस-दस मिनट किये जा सकते हैं फिर भ्रामरी वुद्गीत आज यह चक्र में मन को ठिका कर कि कि अपने आपको कंसंट्रीट करके अंतर मुखी होकर कि जब हम करते हैं अपने आप ध्यान लग जाता हूं यह स्ट्रस्ट डिप्रेशन के लिए जाएटी के लिए हाट के लिए बहुत जबर दस्ता है इससे ब्लाद प्रशर भी एक्टम कंट्रोल हो जाता है हम् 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 कम से कम तीन से पांच बार भरामरी और तीन से पांच बार ऐसे उद्जीथ लंबा घहा ौछाष भर के उनकार का उच्छाड़ करते हैं लंबा घहा हूए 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 लूँ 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 यह मोख्य प्राणाय मैं सबके लिए जिनको उचरक तचा फ्रदय रोग हो बहुत गर्मे रग लिया इंजाइटी डिप्रेशन है गवराट और यह उनके लिए शीत्री शीत कारी भी अच्छा है उसको भी कर सकते हैं जिवा बाहर निकाल करके मुख से स्वास लेना नाक से सोगना इसको भी पांस साथ बार कर सकते हैं फिर जिवा दातों के पीछे लगा के दात बंद रखना ओष्ट खोल करके मुख से स्वास लेना नाक से सोगना यह इतने प्रणायम सब के लिए जरूरी है 99% कोरोना में और सब रोगों में प्रणायम से इलाग होता है इस सब को करना चाहिए इस सब के लिए मेंडेटरी है अब प्रणायम क्या तरिक जिनको दूसरे योगा भ्यास करने है तो बोड़ी को फ्लैक्सिबल करने के लिए बोड़ी को रिलक्स करने के लिए सूख शमयाम कर ले दो तिन मेंड़ अंगलियों का उंठों को पंजे को आगे पीछे दबाया ऐसे गोल गुमाया थोड़े इसे गुटनों को भी हिला लिया और इसे सरीर को भी आगे पीछे थोड़ा सा हिला लिया ये चक्की आसन कर लिया फिर ये स्थित्कोन आसन कर लिया ऐसे थोड़े रिलाक्स हो जाते हैं इसे आगे पीछे थोड़ी जुख लिये थोड़ा ऐसे बटरफ्लाई कर लिया और हाथों को भी ऐसे सामने खुरके थोड़े सूख शम्याय मैं शी घरता पुरग बता रहा हूं कि सब ऐसे आराम से कर सकते हैं इस तरह से या फ्यास नमेला में शासों के साथ करते हैं तो पूरी बोड़ी रिलाक्स हो जाती है बहतो बोड़ी को माइंड्स को आपने थोड़ सी मॉसंस को एनर्जी को हम कंट्रोल कर रहे थी कि अशे यह सूख शम्यायाम और गर्दिन को गोल गोल भी आसे को हमाई सकते हैं इस सब को करने हैं अब यद्दी पर मैंने का निनानवे प्रतिशत प्राणायम से इलाब हो जाएगा सब को कोरोना की जंग से लेकर की जंदगी की जंग जीतने के लिए स्ट्रेस को कंट्रोल करने के लिए इसके उपर हमने क्लीनिकल कंट्रोल ट्राइल किया एजी पीजी आई चंडीगाड और पतंजरी ने आज से करीब 12-13 साल पहले प्राणायम और ओंकार ध्यान का ये परिणाम पाया कि इससे प्रोड़क्टन कार्टिसोल, ACTS, एडलीन, डलीन हमारे कम हो जाते हैं इस्ट्रेस हरमोस और बिटा इंडॉर्फिन, इनकैफिलिन, सिरोटोन, धोपामीन आदे जो अच्छे हरमोस से उनका लेवल पढ़ जाता है, तो प्राणायम के साथ साथ, अब जो बड़ी बीमारियां जो बहुत परिशान करते हैं विक्ति को, उनके लिए आशन भी बताते हैं, जैसे डियापटीज के लिए कम से कम पांच आशन, डियापटीज के लिए पांच आशनों में सबसे पहले मंडू का अ अब आशन का विशेशन हैं, जैसे मैंने कहा कि साथ को बार छोड़के आगे जुकेंगे, कमर में दर्द आगे नहीं चुकने, अरनिया पीछे नहीं जुकना, यह प्रिकोशन रखना, जैसे प्राणायाम की संदर में हम कहते हैं कि असाध्य रोग होने पर कपाल भाती, अन में देखते हूं बिमारी यह क्योर हो जाती है, डियापटीज के पेसियन लगाता रही है, पांच अभ्यास दोमा भी बता रहा हूं और प्राणायम करके नॉन डियापटीक हो गे, बीपी लोगों का पहले कंट्रोल और बाद में क्योर हो जाता है, दवायां बंद करने एक एक मिनट करके पांच बार कर सकते हैं और दो ढ़ाय मिनट करके दो तीन बार में पांच मिनट कर सकते हैं तो पुराला मिलेगा, यह डियापटीज के लिए राम बान है, अध्भुत है, ब्रहमास्त्र है योग, मोदी जी भी कहते हैं, योग में प्रणायम सरवाधिक ल लेंगे तो पुराला मिल जाएगा, मंडूक आसन, वक्र आसन, जो सब कर सकते हैं, दाहिना पर मोड़ा, बाहिन पर सीधा, ऐसे भूम गए, एक आसन को एक दो ढ़ाय मिनट से ले करके, दो तीन बार करके, पांच मिनट तक करना तो सो प्रतिश्यत लाब मिलेगा, जो एफ बन मुक्तांसन, गुटनों को दबाया, चाते से रगाया, सिरू ठाकर की नासिका को लगा दिया, गुटनों से, पंजद अवेगे, एडिया नितम से लगी जिया, एक मिनट तक आसन का, इसे पिंक्यास की भीटा से एक्टिवेट हो, दाप्तिज की तीन बड़े कारन है, ए इसे दाप्तिज हमारी बढ़ते हो, तो उन सब का निवारण होता है, उत्तान पादासन, ये भी एक मिनट से सुरू करके, ऐसे एक मिनट करके इसको पांच मिनट तक किया जा सकता है, तो इसे पूरा लाव होगा, ये पेंक्रियाज के लिए जब अरतसता है, उत्तान पाद डाप्तिज के लिए जबरदस्त हैं, आसन प्रण है, अब मोटा पा के लिए है, तीन अभ्यास सीधे लेट करके है, उपर नेचे उठाना, दस, बीस, पचीस, पतास बार से सुरू करके, फिर पतास पतास के दो, तीन, चार, पांस राउंड कर लेते हैं, सो से दो सो बार त अब भ्यास वहाँ, पैरस से बड़ा शन्य बनाना, पहले पांच दस बार, फिर बीस, पत्चीस बार, पचास बार, और इसके दो तीन राउंड कर दिये, तो सो दो सो बार तक हो जाते हैं अब भ्यास, और इनका जबरदस्तलाव होता है, योगा भ्यास करें, आहर पन लिय अब बचास करें, इस तो से चल में, और यह तीन राव्यास, यह इनकार्च पहले पन भ्यास यह इड़ायर करें, और पहसले, पहले दस वीज़ बार इस शुरू करें, और दस वीज़ headline कर के इस 허팝 को पचास और सो बार तक लगातार लोग कर लेता मैंने देखा, यह भुजंगाशन ऐसे भी और ऐसे भी और एक अभ्यास बैठ करके कम से कम बैठ करके या तो यह अभ्यास कर देंगे पेट के लिए और वेट के लिए बहुत अच्छा ऐसे लम्मे लम्मे श्वास अगया अफ़ाई चक्कियासन करने आगे पीछे कोहिया नहीं मुद नहीं चाहिए पंजों के उपर पीछे घुत्रों के उपर से जंगाओं के उपर से आहां तो यह लोग वाईज अग्याशन दिप्लों कि लिए डाइबिटीज और वेट के साथ साथ पीछ के लिए कमर के ल गर्दन में दर्द है तो यह अभ्यास करें लें सोक्षम में आयं के ऐसे इस तरह से अभ्यास सारे हमारे ग्रदन को हमारी कंधों को स्वाइनल कोड के जो ऊपर के वाटीप राज है 33 के 33 जो हमारे वर्टरी प्राज है उनको पूरी तरह से फ्लेक्सिबल बनाने के लिए यह अच्छे अप्यास हैं उसमें एनर्जी का बलड का फ्लोप पूरा अच्छा रहेगा फिर यह उष्टास है ऐसे भी कर सकते हैं इसको और ऐसे बैठ करके भी ऐसे उख सकते हैं जो ऐस बहुत अच्छे आसन हैं यह भुजँगासनी वेट के लिए होता है जब 25-500 बारतक करते हैं आराम आराम से करते हैं तो कमरत्त दूर होता ही होता है ऐसे भी कर सकते हैं इसको में ऐसे आराम इसे किया ठ्टह दोका फिर ऐसी तैभरी दिसा के पहर के अड़ी को देखते हैं और सीथी लिटकर के जबरतस्त है कमर के लिए मर्कटासन, एक तरह पैर दूसरी तरह करता है यह है मर्कटासन के तीन अभ्याशन, पहले में पैर पास में थे दूसरे में गॉटने-पंजो में फासला, तीसरे में पैर सीथे, एक पैर को उठा कि अपोछियू साइड के हाथ के पास लेकर के चले जाते हैं इस तरह से या प्यास है कि जिल को कमर में दर्द हैं उनके लिए अर्धपवन मुक्तासार शिर्न ना उठाए बस गुट्नों को तबाये नूमा पेल के लिए कमर के निचे लेवारे हिस्से के दर्द के बहुत अच्छा है कि पर उठाए नीचे लेकर के इसे भी कमर दर्द अच्छा होता है तो यह अब पूरे शरीर को आपको एक्सराइज दे लिए अर्व तो वह सूरी नमसकार से वा जाती है तो यह भी पांच मिनिट से सुरू करके और Celt ईर्ड कर सकते पांस ते शरू करके 25 पचान सो बार है इसके बार या पूरे शरीर का पूरा व्यायम हो जाता है कम्पीट बोडी एक्सेसाइज साइंटिफिक एक्सेसाइज इंक्लेसिव एक्सेसाइज और वहत तरण है जो जितना कर पाएं यह प्रणाम आसन यह उद्वास्तासन पीछे जाएंगे तो स्वास बाहर यह नियम रहेगा जब इसको आराम आराम से करते हैं तो एक मिनट में कम से कम चार पाच बाहर से लेकी छे बार तक प्रणाम आसन स्वास बरके उर्ध रहे खरके पाद हस्तासन दक्षण अस्व प्रवतासन स्वोस्तांगासन भजदगासन परवतासन वाम अश्व संचालाना पाद हस्तासन कि इसको सामने माध्यामति ब्रगती से किया जा सकता है सुरे मस्कार को स्वासू के देंटरन की साथ जो यंग्स्टर्स हैं वे अधिक व्यायम करना चाहते हैं तो कम से कम दो बैठक और तीन दंडर रगाने हैं से दस वीस पचीस पचास वार ऐसे कर लेते हैं कि ऐसे एक साधान बैठक इसको कहते हैं और एक होता है ऐसे एक पर बगल में ऐसे बैठके दो चार पांच बार से शुरू करके इसको भी कि दस वीस बार तक किया जा सकता है इससे पूरी बॉड़ी हमारे अनर्जा चिक हो जाती है तीन तरह की दंड होती है एक साधान दंड होती है ऐसे ऐसे पांच दस बार से शुरू करें पहला फिर यह दूसरा ऐसे अंगलियां अंगठे अंदर की और पूरे नीची गए पूरे उपर उठें पांच दस बार से सुरू करके और धेरे धेरे पचास सो बार तक कर ले मैं पचास पचास बार करके एक मिनट में सो बार कर लेता है ऐसे फिरी लास्ट में मिश्यद दंड बठक साधा हो गये फुल बोड़ी एक्सेसाइज हो रही है इसमें भी सामा नेगती मध्यमयत ब्रगती इसको कर ले अब जो स्वस्थ हैं वे क्या करें वे कुछ आंसन कभी खड़े हो करके कर लिए कभी बैट करके कभी सीधी रिट करके कभी उल्टी रिट करके तरा संद्रेक रासां त्रिकोन अचन अ को नस थे पाद सासर आगे जुक्ना राधा गुतनों से लागा ना यह जोगा आँ और यह यह जोगना यह जो अब्यादेज़ अर्दुष्ट्रासन, इस सब कर सकते हैं, बोड़ी के बैलेंस बनाने के लिए रिक्षासन, आधा से एक घंटा प्रतिदनी योगा भ्यास करें, सुबोठ करके पाने पियें, हो सकेता आउला एलवेरा जूस और गिलोई का जूस पियें, खाने में सिक्वेंस में पहले सलाद और फल खाएं, फिर पकावा खाना खाएं, चबा चबा के खाना खाएं, खाने के एक घंटे बाद पाने पियें, सुबह दही दो पर चास रात को खाने के एक घंटे बाद दूद पियें, खाना हमारा सात्विक हो, हेल्दी हो, उसमें सारे नुटिशन्स, माइक्रो नुट आसल नोन वाइलेंस बेजड एक जीवन पध्धती का नाम योग है ऐसे यह आसन तो सब कर सकते हैं वो मैं बता रहा हूं तो कुछ आसन खड़े हो करके कर लिए कुछ आसन उल्टे लेट के कुछ सीधी लेट करके जो स्वस्थ्विक्ति हैं वो ऐसे एक दिन में पांच से दस आसन अवश्य कर लेए तो पीछे जुग गए तो सुप्तवच्रासन ऐसी ही पदमासन में बैठ करके आगे जुग गए तो योगमुद्रासन पेट्रो डैप्टीज के रजबर्दस्त तईव कि पहले तो माधारी टिक पाएगा गाद में कोशिश करें कि ठोड़ी टिक जाए आगे जुग गए तो योगमुद्रासन पीछे जुग गए तो सुप्तव अधमासन और जिदी इसमें गर्दन मोड करके और एसे पैर के उठे पकड़ लिये तो ये मच्छासन में तो कुछ आशन ऐसे ही बैठ करके कर लें जिससे जितना बन पाए उतना कर लें और नियम से कर लें तो मैंने कहा हम रोग मुक्त जीवन जी सकते हैं तनाव मुक्त व्यसन मुक्त सब प्रकार की हिंसा जूट अनाचार अलग प्रकार के जो अशुचिता हैं जीवन में असंतोश है जीवन में दुख हैं द्वंद्व हैं उनसे मुक्त जीवन जी सकते हैं इसलिए योग रोग मुक्त से ले करके व्यसन मुक्त से ले करके जीवन की जितने भी दुख हैं दर्दरताएं हैं जितने भी जीवन की कुंठाएं हैं निराशाएं हैं उनसे मुक्त का एक अनिष्ठान है इसरे कहते हैं कि योग मुक्ति का साधने मुक्ति मनी चूटना बुरी चीजों से चूटने कमाते हमारे तो हम व्याधियों से मुक्त होते हैं समाधी से युक्त होते हैं बुरी चीजों से मुक्त होते हैं अच्छी चीजों से योग के द्वारा युक्त हो दिव्यता को अनुभव करें यही जयान योग, भक्तियोग, कर्म योग यही आत्मसेयम योग यही विभूती योग है अपने भीतर भगवान न है अनन्त विद्य विभूती एक एक इनसान में भगवान न है अनन्त सामर्थे दिया I mean बार बार गाता हूँ भगवाण ने इंसान बनाकर के हमें दुनिया की सारी दोलत दे दिये, बाकी काम तो हमें अपने विविक से खुद करना और अपने भीतर बाहर जो भी आइश्वर्य है यद्यद विभूति मत्सत्वम स्रिमद ऊर्जी तम्भेववा सारे इस ऐश्वरे में उस भगवान का इश्वर का ही ऐश्वरे देखे और परमभक्ती से भक्त्यात्वन अन्य आशक्या ہम एवम anc जुना ज्यातूं द्रस्टुम चे तत्विन प्रविष्ठूं चे परम्तपा उस भगवान के साथ हम एक आत्म हो करके जीएं तो फिर जीवन में कोई रोग, कोई दुख, कोई द्वंद, शिश नहीं रहेगा, रोग तो मिटते हैं, भव रोग भी मिट जाता है, तो ये योग का मार्ग है, ये सब किस स्वास्थे के, मने कोमिनीटी की इमिनीटी को करने के लिए, इंडीज्वल हेल्थ से लेकर के वाल्ड हेल्थ, वाल्ड पीस, वाल्ड प्रस्परेटी, वाल्ड हार्मनी, वाल्ड हैपिनेस के लिए, ये योग एक महामंत है, योग एक विज्यान है, ये जीवन विज्यान भी है, इस माध्यात में विज्यान है, तो ऐसे इस योग का हम प्रते दिन अनुष्ठान करें और एक healthy lifestyle को adopt करके योग को अपने आदत बना करके योग आदत बन जाएगी तो सारी बुरी आदतें वैसे भी ठीक हो जाएगी हम जीवन को दिव्य बना सकते हैं इसलिए योग से जीवन का जहां एक और निर्मान होता है वहीं योग से हमें निर्वान मोक्ष की प्राप्ति होती है रोग तो मिठते हैं भव रोग भी कट जाता है यह है योग विद्या की महिमा इसको हम स्वयम जाने औरू तक इसको पहुंचाएं और सब योग को एक जनान दोलन की तरह ले करके चलेंगे तो हम कोरोना सहित सब रोग मुक्त एक व्रसन मुक्त एक दुख दरिद्रता हिंसा जूट बेमानी मुक्त सब प्रकार की अशुचिताओं से मुक्त परम वयभाव शाली हमारा जीवन समाज राष्ट और भारत बनेगा और यह हमारा सपना है योग मैं वेद मैं आध्यात्मिक भारत आध्यात्मिक भद्राणि पश्यंतु माकशित दुख भाग्ववेत ओम शान्ति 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 ही